Hello students, our topic is Lewis concept. Students, Lewis concept chemistry का ही एक टॉपिक है और लुईस कॉन्सेप्ट में acid और base को डिफाइन किया गया है। acid और base को डिफाइन करने के लिए और ऐसे acid और base जिनमें हाइड्रोजन आयन नहीं है, हाइड्रोक्साइड आयन नहीं है, तो ऐसी कंडीशन में acid और base को डिफाइन करने के लिए लुईस थ्योरी, थ्योरी को एक्सेप्ट किया गया। स्टूडेंट्स, लुईस कॉन्सेप्ट जो है वो जी एन लुईस ने दिया था। जी एन लुईस ने ये थ्योरी दी थी और इस थ्योरी में इन्होंने acid base को डिफाइन किया। लुईस के अकॉर्डिंग acid वो सब्सटेंस होते हैं जो इलेक्ट्रॉन लोन पेयर को एक्सेप्ट करते हैं। तो acid are that substance, ये वो सब्सटेंस है विच, uh, एक्सेप्ट, ये एक्सेप्ट करते हैं। बाकी जो हमने दो थ्योरी पढ़ी, आरहेनियस थ्योरी और, uh, ब्रॉन्स्टेड लॉरी कॉन्सेप्ट, उन दोनों में acid डोनेट करता है, लेकिन इस थ्योरी में acid एक्सेप्ट करता है और क्या एक्सेप्ट करता है, इलेक्ट्रॉन लोन पेयर इसमें acid एक्सेप्ट करता है। और अगर base की बात करें तो इसका अपोजिट हो जाएगा कि base वो सब्सटेंस होते हैं जो एक्सेप्ट का अपोजिट क्या हो जाएगा, डोनेट, जो डोनेट करते हैं। क्या डोनेट करते हैं, इलेक्ट्रॉन लोन पेयर डोनेट करते हैं। तो इलेक्ट्रॉन लोन पेयर एक्सेप्टेड तो हो गया acid और इलेक्ट्रॉन लोन पेयर डोनर हो गया base. तो इस अकॉर्डिंग के अकॉर्डिंग, मतलब इस थ्योरी के अकॉर्डिंग कि according to it, according to Lewis concept, Lewis bases release electron and Lewis acid accept electron lone pair. Students, इसका एग्जाम्पल देखें, जैसे कि, अ, बी एफ थ्री है और एक है एन एच थ्री। तो एन एच थ्री के पास इलेक्ट्रॉन लोन पेयर है, ये एन एच थ्री इस बी एफ थ्री को अगर हम कंबाइन करेंगे तो ये जो इलेक्ट्रॉन लोन पेयर है वो किसको डोनेट कर देगा, ये बी एफ थ्री को डोनेट कर देगा। और इसलिए एन एच थ्री यहाँ पर कैसी नेचर का हो गया, ये बेसिक नेचर का हो गया। यहाँ पर इसको हम base बोलेंगे और बी एफ थ्री ये इलेक्ट्रॉन लोन पेयर एक्सेप्ट कर रहा है तो इसलिए हम इसको acid कहेंगे। तो ये acid हो गया और ये base हो गया। और इससे क्या होगा कि, अ, जो ब्रोमीन है ये एक्सेप्ट करेगा और इस तरीके से इनका कॉम्बिनेशन हो जाएगा। तो इस तरीके से ये सब कोवलेंट बॉन्ड्स बनाते हैं, ये दोनों आपस में जॉइंट होंगे।
तो सीधा सीधा है कि अकॉर्डिंग टू लुईस थ्योरी और Lewis concept, acid are the acceptor, acids are the acceptors of electron lone pair and bases are the donor of electron lone pair. Acid वो सब्सटेंस है जो इलेक्ट्रॉन लोन पेयर को एक्सेप्ट करते हैं या गेन करते हैं, और base वो सब्सटेंस हैं जो इलेक्ट्रॉन लोन पेयर को डोनेट करते हैं। For example N H three will donate और, uh, give electron lone pair to B F three, so N H three is base and B F three is acid. Okay students, अब देखिए लुईस के अकॉर्डिंग एक और डेफिनेशन है acid और base की, कि लुईस acid जो होते हैं वो क्या करते हैं, ये इलेक्ट्रॉन को, इलेक्ट्रॉन को लॉस करते हैं, यानी कि एक तरीके से, अ, जो कैटायन होते हैं, कैटायन वाले जो एलिमेंट हैं, आयन जो हैं, कैटायन को हम क्या बोलेंगे, लुईस acid बोलेंगे। यानी कि ऐसे कंपाउंड जिनमें इलेक्ट्रॉन की क्या होती है, लैकिंग होती है, the compounds lacking in electron, तो उनको हम क्या बोलेंगे, उनको हम लुईस acid बोलेंगे। तो सीधा सा कह सकते हैं कि कैटायंस, कैटायंस और कैटायंस और the compounds ऐसे, अ, आयन जिन पे पॉजिटिव चार्ज होता है और ऐसे कंपाउंड्स जिनका ऑक्टागन इनकम्प्लीट होता है, ऑक्टागन मतलब जिनका जो आउटरमोस्ट शेल है वो इनकम्प्लीट होता है, तो उसको हम क्या बोलेंगे, उसको हम कहेंगे लुईस acid. कैटायंस और compounds whose octagon is incomplete, whose octagon is incomplete, उसको हम बोलेंगे लुईस acid. फॉर एग्जांपल जैसे कि एक तो अभी हमने देखा बी एफ थ्री है, A L C L three है, एल्यूमिनियम क्लोराइड है, और या फिर हम अलग-अलग देख सकते हैं, एल्यूमिनियम को ही ले लीजिए, यहाँ एल्यूमिनियम है तो ये भी एक लुईस acid होगा। मैग्नीशियम है, पॉजिटिव टू होता है तो ये भी लुईस acid है। सोडियम है तो जिस पे प्लस वन चार्ज होता है, ये भी लुईस acid होगा। वहीं अगर लुईस base को अगर हम डिफाइन करें, what is Lewis base, तो स्टूडेंट्स लुईस base इसका अपोजिट हो जाएगा कि अगर कैटायन है वो acid है तो जो, अ, एनायन है वो क्या हो जाएगा, base हो जाएगा। तो सीधा सीधा हम कह सकते हैं कि anions, anions are Lewis base, anion जो होते हैं वो लुईस base होता है, तो एनायन is Lewis base, ये भी कह सकते हैं हम शॉर्ट में। और दूसरा अगर हम इसकी तरह डिफाइन करें तो एनायन या फिर कह सकते हैं ऐसे कंपाउंड जिनमें यहाँ पर क्या थी, जिन इनमें क्या थी, इलेक्ट्रॉन की लैकिंग थी, और इसके अंदर क्या होगा, अ, इलेक्ट्रॉन की लैकिंग होती है, अ, कैटायंस और कंपाउंड्स उस ऑक्टागन is incomplete, तो उसकी जगह हम क्या बता देंगे कि, अ, एनायन और the compound, ऐसे कंपाउंड Compound possessing a lone pair of electron, जिनके पास एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन होते हैं, तो possessing a lone pair of electron या फिर जिनके पास एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन होते हैं उनको हम क्या बोलेंगे, उनको हम लुईस बेस बोलेंगे। लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन जिनके पास प्रेजेंट होता है या फिर जिनमें इलेक्ट्रॉन रिच होते हैं, या फिर हम एक और स्टेटमेंट यूज़ कर सकते हैं कि electron rich compound, electron rich substance is known as Lewis base, तो हम उसको बोलेंगे लुईस बेस कहेंगे। तो इसके एग्जाम्पल में जैसे कि वाटर है, या फिर हम कह सकते हैं ओ एच आयन है, एन एच थ्री है और क्लोरीन नेगेटिव आयन है, तो ये सब किस में हो गए, ये लुईस बेस के एग्जाम्पल में हम लिख सकते हैं। तो इस तरीके से लुईस एसिड और लुईस बेस में हम ऐसे एसिड और बेस को भी डिफाइन कर सकते हैं जिनमें क्या नहीं होता, जिनमें हाइड्रोजन आयन नहीं होता, बेस ऐसे बेस जिनमें हाइड्रोक्साइड आयन नहीं होता या फिर वाटर अपने पास प्रेजेंट नहीं होता, तो ऐसी कंडीशन में भी हम एसिड और बेस को डिफाइन कर सकते हैं। तो स्टूडेंट्स एक बार फिर से जल्दी से रिपीट कर लेते हैं कि लुईस थ्योरी क्या है, लुईस कॉन्सेप्ट क्या है। लुईस कॉन्सेप्ट में एसिड और बेस को without hydrogen, without hydroxide ion और विदाउट वाटर डिफाइन किया गया। According to Lewis, acids are that substance which accept electron lone pair and base are that substance which donate electron lone pair. For example, B F three and N H three. So here N H three has electron lone pair which will be donated to B F three. So here N H three is base and B F three is acid. And there is another definition of Lewis acid. Lewis acid की एक और डेफिनेशन है कि इलेक्ट्रॉन को लॉस करने वाले सब्सटेंस या फिर हम कह सकते हैं कि कैटायंस जो होते हैं वो लुईस एसिड कहलाते हैं, या फिर ऐसे कंपाउंड जिनमें इलेक्ट्रॉन की कमी होती है, उनके ऑक्टागन में उनका ऑक्टागन कंप्लीट नहीं होता, उसमें इलेक्ट्रॉन की कमी होती है, तो उसको हम क्या बोलेंगे, उसको हम कैटायन बोलेंगे। और कैटायन है वो लुईस एसिड होंगे, जैसे बी एफ थ्री है, एल्यूमिनियम है, मैग्नीशियम है, सोडियम है। तो ये पॉजिटिव चार्ज की जो एलिमेंट होते हैं उनको हम क्या बोलते हैं, उनको हम कैटायंस बोलते हैं। और इस तरीके से आ, ये जो लुईस बेस है, लुईस बेस को हम क्या बताएंगे कि ऐसे एनायन जो होते हैं उनको हम लुईस बेस कहते हैं, और ऐसे कंपाउंड जिनमें इलेक्ट्रॉन लोन पेयर प्रेजेंट होता है या फिर एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन होते हैं, इलेक्ट्रॉन रिच कंपाउंड को हम क्या बोलेंगे, एनायन बोलेंगे। जैसे एच टू ओ है, ओ एच माइनस है। सीधा सीधा आप ये ध्यान रख लीजिए कि कैटायन है वो तो लुईस एसिड और एनायन है वो लुईस बेस हो जाते हैं।